गंदे, काले, पीले, मैले कुचैले और कीड़े लगे दांतों को अगर आप भी दो मिनट में साफ़ करना चाहते हैं तो आज की एक खास रेमेडी सिर्फ आपके लिए। बहुत सारे लोगों के दांत बिल्कुल काले पीले से पड़ जाते हैं और बिल्कुल साफ़ नहीं होते। काफ़ी सारे लोगों के दांत में कीड़ा लग जाता है, जड़ें खाली हो जाती हैं और डॉक्टर उन्हें निकालने को बोल देते हैं। लेकिन आज की एक खास रेमेडी सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि आपकी ये सारी परेशानियों को जड़ से ख़त्म करेगी, वो भी सिर्फ दो मिनट में। जिन लोगों के दांत में कीड़ा लग चुका है वो भी इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। जिनके दांत की जड़ें बिल्कुल खाली हो चुकी हैं, मसूड़े बिल्कुल सूज गए हैं, मसूड़ों में से खून आने लगा है और उनके मसूड़े और दांत बिल्कुल कमज़ोर हो चुके हैं, तो आज की रेमेडी सिर्फ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है। और सबसे ज़रूरी बात, इस रेमेडी को छोटे बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्ग हर कोई इस्तेमाल कर सकता है, सबके लिए सेफ़ है और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल भी है। तो आपके गंदे काले पीले पड़ चुके दांतों को दो मिनट में साफ़ करने का काम करेगी ये रेमेडी। तो यहाँ पर जिन चीज़ों की ज़रूरत आपको पड़ेगी वो चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती जा रही हूँ, तो बिल्कुल ध्यान से इस चीज़ को देख लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ले लेना है लहसुन। लहसुन तो सबके घर में होता है, आपको लहसुन की दो से तीन कलियाँ ले लेनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे लेना है नमक। ये दोनों ही चीज़ें दांतों की सफाई के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, तो इनका इस्तेमाल अपने दांतों के लिए ज़रूर से करिएगा। मसूड़ों में किसी तरीके का सूजन है या मसूड़ों से खून आता है, दांत कमज़ोर होते जा रहे हैं, तो आपको यहाँ पे लहसुन और नमक को साथ में इस्तेमाल करना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक बर्तन की। तो सबसे पहले आपको ऐसा एक बर्तन ले लेना है। इसके अंदर आपको डालना है थोड़ा सा हल्दी। वैसे तो हल्दी हर चीज़ को पीला करने का काम करती है, लेकिन यहाँ पे आज हल्दी का इस्तेमाल करके हम अपने दांतों को पूरी तरीके से साफ़ करेंगे। हल्दी के अंदर बहुत ही ज़्यादा ऐसे गुण होते हैं जो हर तरीके की गंदगी को निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होते हैं। हल्दी एंटीबैक्टीरियल होती है, एंटी फंगल होती है, तो हमारे मुंह के अंदर जितने भी कीटाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, उन्हें ख़त्म करने का काम ये हल्दी करेगी। तो यहाँ पर इसको आपको थोड़ा सा लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा, जितना मैंने यहाँ पर लिया है क्वान्टिटी उतनी ही आपको रखनी है। अब आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है नींबू। नींबू के अंदर बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं जिससे कि हमारे दांत बहुत आसानी से साफ़ हो जाते हैं। हर तरीके के पीलेपन को निकालने के लिए नींबू बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। नींबू के अंदर जो विटामिन सी होता है उससे हमारे दांत भी मजबूत होते हैं और साथ ही साथ इसके अंदर काफ़ी सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिससे हमारे दांतों की सूजन, मसूड़ों की सूजन, मसूड़ों से खून आना, मसूड़ों में झंझनाहट, दांतों में दर्द, हर तरीके की परेशानी को नींबू पूरी तरीके से ठीक करने का काम करता है। तो यहाँ पर आपको लेना है एक नींबू और नींबू को आपको इस तरीके से आधा काट के इसके अंदर डाल देना है। नींबू के बीज को अलग कर लीजिएगा और इसे आधा नींबू इसके अंदर डाल दीजिएगा। नींबू बहुत ही यूज़फुल है आपके दांतों के लिए। जिन लोगों के दांत पूरी तरीके से पीले पड़ चुके हैं और बिल्कुल भी साफ़ नहीं होते हैं, कई लोग गुटखा, खैनी वगैरह खाते हैं जिसकी वजह से उनके दांत बिल्कुल काले पड़ जाते हैं और साफ़ करने के बाद बिल्कुल भी साफ़ नहीं होते हैं, तो ये रेमेडी उनके दांतों पे भी बहुत अच्छा काम करेगी। अब यहाँ पे आपको लेना है नमक। अब नमक को भी आपको इस तरीके से पूरी तरीके से इसके अंदर मिला देना है।
ये सॉल्यूशन बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है सभी लोगों के लिए, चाहे वो बूढ़े बुज़ुर्ग हैं या बच्चे हैं। बच्चों के दांतों में अक्सर मीठा खाने की वजह से कीड़े लग जाते हैं, तो ये उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा कारगर रहेगा। अब यहाँ पे आपको लेनी है लहसुन की कलियाँ। लहसुन के अंदर बहुत सारे ऐसे प्रॉपर्टीज़ होते हैं जिससे आपके दांतों के दर्द में आराम मिलेगा, तो उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा खास है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कुछ आपको लहसुन की कलियाँ लेनी है और इनको ग्रेट करके इनका जो रस है वो इसके अंदर आपको डालना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा लहसुन लेना है और इसको कद्दूकस कर लीजिए और उसके बाद इसका जो रस है वो इसके अंदर डाल देना है। अब आपको यहाँ पे लेना है लहसुन का रस, तो यहाँ पे आधा चम्मच के करीब लहसुन का रस इसके अंदर मिला देना है। इसे ऐड करना इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे आपकी बहुत सारी परेशानियाँ दांतों से जुड़ी बहुत जल्दी ख़त्म होंगी। अब इसके अंदर अपनी मनपसंद का कोई भी पेस्ट जो भी आप इस्तेमाल करते हैं दांतों को साफ़ करने के लिए, उसे इस्तेमाल करिएगा। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, लेकिन इसे फ्रिज में स्टोर करके रखिएगा ताकि आपको रोज़ इसे बनाने की ज़रूरत ना पड़े। इस सॉल्यूशन को आप स्टोर करके फ्रिज में रख दीजिए और जब भी आपको इसे यूज़ करना है तो आपको एक से दो घंटा पहले इसे निकाल लेना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के दांतों में झंझनाहट होती है गर्म ठंडे से, तो उनको पहले इसे निकाल लेना है एक दो घंटे बाहर और उसके बाद एक चम्मच काफ़ी होगा, जैसे ये सॉल्यूशन ज़्यादा है इतना सॉल्यूशन भी आपके दांतों के लिए काफ़ी होगा। अपना जो भी पेस्ट आप इस्तेमाल करते हैं दांतों को साफ़ करने के लिए, कोलगेट, मैक्स फ्रेश, कोई भी पेस्ट ले लीजिए, उसके अंदर आपको इतना आधा चम्मच ये वाला सॉल्यूशन उसमें ऐड कर देना है। अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए, उसके बाद अपने दांतों को साफ़ करिए। तो इतना सॉल्यूशन काफ़ी होगा एक बार में आपके दांत को साफ़ करने के लिए। तो यहाँ पर अब मैंने एक अलग से बर्तन लिया है, क्योंकि मैं इसको फ्रिज में स्टोर करूँगी, तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करिएगा। और यहाँ पे थोड़ा सा ही हमें सॉल्यूशन चाहिए। छोटे बच्चे हैं अगर, तो उनको भी आप ये सॉल्यूशन दे सकते हैं इस्तेमाल करने के लिए। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा ये सॉल्यूशन लेना है और जो भी पेस्ट आप इस्तेमाल करते हैं दांतों को साफ़ करने के लिए उसे आप ले लीजिए। थोड़ा सा आपको लेना है बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर नहीं, बेकिंग सोडा। ये अलग-अलग दोनों चीज़ें होती हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा, बेकिंग सोडा ही लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा बेकिंग सोडा इसके अंदर आपको मिला देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आने शुरू हो जाते हैं। बेकिंग सोडा जड़ों में जमी हुई गंदगी को निकालने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है, तो इसका इस्तेमाल करिएगा। थोड़ा सा लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं। बेकिंग सोडा को मीठा सोडा भी कहा जाता है, जिसे खाने पीने की चीज़ों को गलाने में इस्तेमाल किया जाता है, तो ये वही बेकिंग सोडा है। अब इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छी तरीके से मिला लीजिए। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना अगर बेकिंग सोडा है तो उसी का इस्तेमाल करिए। बेकिंग सोडा बहुत अच्छे से काम करता है आपके दांतों की सफाई करने के लिए। यहाँ पे इन सारी चीज़ों को बढ़िया से ऐसे मिला दीजिए। जितना मैंने बेकिंग सोडा लिया है उतना ही आपको लेना है यहाँ पे इनो, बहुत ज़्यादा नहीं, इनो का सैशे पूरा मत डालिएगा, बिल्कुल आपको चुटकी भर लेना है इनो भी।
ठीक है, तो अब यहाँ पे आपको इस तरीके से सॉल्यूशन बनके तैयार हो गया है। अब इसे इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर हमने ये सॉल्यूशन बना लिया है। अब आपको लेना है अपना टूथब्रश और इस तरीके से अपने टूथब्रश से आपको अपने दांतों को साफ़ कर लेना है। देख लीजिए, इतना ही हमने रोज़ बनाना है और इतना ही एक बार के लिए काफ़ी होगा, बहुत ज़्यादा नहीं बनाना है। बाकी सॉल्यूशन को फ्रिज में स्टोर करके रख दीजिए ताकि इसे आप लगातार यूज़ कर सकें। इससे करनी है आपको दांतों की सफाई। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से।
तो इस सॉल्यूशन का इस्तेमाल आपको ख़ास तौर पे सुबह के टाइम करना है, जब आप अपने दांतों को साफ़ करते हैं तो उस टाइम पे आपको इसी तरीके से पेस्ट का इस्तेमाल करना है और जो सॉल्यूशन हमने यहाँ पे तैयार किया है इसका इस्तेमाल करना है। इससे आपकी इतनी अच्छे से दांतों की सफाई हो जाती है ना, जितना भी आपके दांतों में पीलापन लगा हुआ है वो पूरी तरीके से क्लीन हो जाता है, गंदगी दांतों में जमी है वो पूरी तरीके से चली जाती है। बहुत सारे लोगों के मुँह से बहुत ज़्यादा बदबू आती है तो वो बदबू की समस्या को भी ये सॉल्यूशन पूरी तरीके से ख़त्म करने का काम करता है। अगर आपके दांतों में बहुत ही ज़्यादा पीलापन है तो इसे आप दो टाइम यूज़ कीजिए, सुबह के टाइम और रात को सोने से पहले आपको इसका इस्तेमाल करना है। तो आपके दांतों में जितना भी पीलापन है वो बहुत जल्दी से ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। अगर आपके दांतों में दर्द है, सूजन है, मसूड़ों से खून आता है तो उस समस्या में भी आपको बहुत जल्दी आराम मिलना शुरू हो जाएगा। बच्चे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार छोटे बच्चों के दांत में कीड़ा लग जाता है तो बच्चे भी इस सॉल्यूशन का इस्तेमाल करके उनके कीड़े के दर्द में आराम मिलता है। तो आप इसका यूज़ करके ज़रूर से देखिएगा, बहुत जल्दी फ़ायदा इससे मिलता है। ये नेचुरल रेमेडी है जिसका इस्तेमाल हर कोई कर सकता है, बच्चे बूढ़े सभी लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों हमेशा की तरह इस वीडियो को लाइक करने के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग के साथ शेयर करिए ताकि इस वीडियो का फ़ायदा बाकी लोग भी उठा सकें, क्योंकि आजकल दांतों की समस्या, पीलेपन की समस्या बहुत सारे लोगों को होने लगी है। तो ये रेमेडी आपके लिए हर तरीके से कारगर है दांतों की हर समस्या से निजात पाने के लिए। तो जाते जाते दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
कि हमेशा की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलती हूँ आपसे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।